जिसकी प्रेणा राश्ट भक्ति हो जिसकी प्रेणा पंजाब का विकास हो बीजेपी पूरे समर्पित भाव से पंजाब के लोगों के सामने पंजाबी सुर्ख्षा का संकल्प लेकर पंजाब के विकास का संकल्प लेकर के आई है एक बार भाज़पा को आपकी सेवा करने का मौका दीजिए एक बार पांच साल मुझे दीजिए और फिर देखें क्या डबल इंजिनी की सरकार कैसे पंजाब को तेजगती से आगे बढाती है आप देखिए देश के इतने सारे राज्य है जब कॉंग्रेस एक बार गई तो फिर कभी लोटकर आई ही नहीं और जहां भाज़पा को आशिदवाद मिल गया वहां तो कॉंग्रेस जड़ मूल से साफ हो गई साथियों पंजाब के इक शेत्र ने देश को ये दिखाया था कि खेती भी खुशाली का जरिया बन सकती है लेकिन आज स्थीतियां बदल रही है यहां की मिट्टी की उपजाव क्षम्ता गट रही है मिट्टी में केमिकल्स बढ़ गए है भाई और बेनों इतियाज गवा है कॉंग्रेस ने किसानों को हमेशा दोखा दिया स्वामी नाधन कमिशन की सिफारसों को लागू करने की मांग सानों से देश में थी यह पाइल पर बैठ गए थे लेकिन कॉंग्रेस सरकारें जूट पर जूट ही बोलती रही केंद्र में हमारी सरकार बनी तो हमने उन सिफारसों को लागू करने का काम करके दिखाया भाइयों यह हमारा किसानों के प्रती हमारी भारती जनता पार्टी का लगाव है हमने आप देखिये पुराने रिकौड और मैं चुनोती देता हूँ किसी भी दल को हमारे समय में अनाज की रिकॉर्ड खरीदी की और किसानों के बैंक खातों में सीधे पैसा बहजा है हमने उसके खाते में सीधा पैसा आता है भाई और भेनों पंजाब के किसानों को आज नई सोच और नए विजन वाली सरकार चाहिए आज किसान को बैतर फसल कम लागत और बैतर कीमत की जरूरत है इसके लिए हमारी सरकार बीच से बाजार तक नई व्यवस्ता बना रही है ये भाजपा की सरकार है जितने जल जीवन मिशन शुरू किया है आज हम पंजाब के घर घर में साफ पानी का कनेक्शन देने के लिए नल से जल पहुचाने के लिए हम बहुत तेज गती से काम कर रहे हैं साथियों पंजाब में आज हर व्यापार मापियाओं के कबजे में हैं व्यापारियों को मापियाओं की कृपा पर जीने के लिए मजबूर होना पड़ रहा है इसकी सबसे बड़ी तकलीब हमारे छोटे व्यापारियों को हो रही है ABP News आपको रखे आगे